जब दुनिया में कोई भी कुछ डिफरेंट या कुछ नया करने की कोशिश करता है, तब शोर होना लाजमी है और वो भी म्यूज़िक इंडस्ट्री हो, तब शोर कुछ ज़्यादा ही होता है। तो इस वीडियो में आप जानोगे स्पॉटिफाई की शोर भरी अनसुनी कहानी जिसने म्यूज़िक इंडस्ट्री को कम्प्लीटली रेवोल्यूशनाइज कर दिया है और कैसे ये छह लोग स्पॉटिफाई के ज़रिए पूरी दुनिया को अपनी धुन पे नचाने वाले थे। आप ये जानोगे इस playlist की पूरी सीरीज में। So let's begin the story. तो स्पॉटिफाई की playlist में सबसे पहले प्लेयर एंड स्पॉटिफाई के फाउंडर है Daniel ek. इनकी कहानी शुरू होती है एक विजन से। वक्त है 2004 इन स्वीडन। Daniel नेचर से एक इंट्रोवर्ट होने के साथ वो एक छोटी कंपनी में कोडिंग करता था और स्वीडन के एक स्मॉल अपार्टमेंट में वो अपनी अम्मी जान के साथ रहता था। एक टैलेंटेड प्रोग्रामर होने की वजह से उसने गूगल में अप्लाई किया था, लेकिन उसके पास कॉलेज डिग्री ना होने की वजह से उसे रिजेक्ट कर दिया जाता है। वो इसका बदला लेते हुए गूगल के एल्गोरिदम को हैक कर लेता है ताकि उसकी कंपनी को एड्स के लिए पैसे ना देने पड़े। जब उसके बॉस को ये बात पता चलती है तब खुश होने के बजाय वो Daniel पे चिल्लाता है और उसे ठीक करने को बोलता है, क्योंकि गूगल से उन्हें पहले ही नोटिस मिल चुका था। Daniel को झुकना पसंद नहीं था, इसलिए वो अपना बोरिया बिस्तर बांध लेता है और जॉब क्विट कर देता है। गूगल के रिजेक्शन को अपना मोटिवेशन बनाते हुए एक साल में खुद का बिजनेस बनाकर उसे बेचने का ठान लेता है। सिक्स मंथ्स गुजरते हैं लेकिन Daniel के बिजनेस का कोई अता पता नहीं होता। फिर एक दिन कूपन्स की पर्चियां उसके हाथ लगती है और उसे देखकर आइडिया आता है कि क्यों ना एक प्रोग्राम बनाया जाए जो डिफरेंट यूजर्स के लिए एडवर्टाइजमेंट टारगेट करता हो, और Daniel अपनी इस वेबसाइट को नाम देता है एडवर्टिगो। Daniel अपनी वेबसाइट को पिच करने जाता है ट्रेड डबलर कंपनी के पास। वहां उसकी पहली बार मुलाकात होती है एक बहुत ही दिलचस्प एंड जिंदा दिल इंसान से, जिनका नाम था मार्टिन लॉरेंजोन, जो आने वाले वक्त में स्पॉटिफाई का पहला इन्वेस्टर एंड को फाउंडर बनने वाला था। We will talk about him in the coming video. तो जब वो Daniel से पहली बार मिलता है तब वो समझ जाता है कि बच्चा इंटर्नशिप के लिए आया है, लेकिन जब मार्टिन को पता चलता है कि एडवर्टिगो Daniel ने बनाई है तब वो उससे काफ़ी इंप्रेस होता है। Daniel 22 साल की एज में अपनी वेबसाइट 10 मिलियन में मार्टिन को बेच देता है और सभी जाकर सेलिब्रेट करते हैं। Daniel अपने लिए फेरारी और अम्मी जान के लिए स्मार्टफोन खरीदता है। अब तक सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन Daniel को वो किक नहीं मिल रही थी। तो जब वो टीवी देख रहा था तभी उसके दिमाग की बत्ती जलती है। ऑलराइट, तो सीन कुछ ऐसा था कि अर्ली 2000 में म्यूजिक इंडस्ट्री में इंटरनेट अपने पैर घुसा चुका था। इसका एडवांटेज लेते हुए गॉटफ्रीड ने द पायरेट बे नाम से वेबसाइट बनाई थी जो लोगों को फ्री म्यूजिक प्रोवाइड कर रही थी और वो एड्स के जरिए मिलियंस में अर्न कर रहे थे। साउंड्स गुड राइट?
But this was all illegal because on the other side record companies थी जो इस तरह की डिस्क के ज़रिए सिंगर्स के गानों को लीगली मार्केट में बेच रहे थे, जिसके लिए लोगों को पैसे देने पड़ते थे। और इस सीन में Pirate Bay free music provide कर रहा था, वो भी सिर्फ एक क्लिक दूर। इसलिए रिकॉर्ड कंपनीज को एवरी ईयर 20 बिलियन डॉलर्स का नुकसान हो रहा था। इसलिए रिकॉर्ड कंपनीज पायरेट बे को कोर्ट में घसीट देती है कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट केस में। इन दोनों की जंग में Daniel को एक अपॉर्चुनिटी नजर आती है एक बेहतर एंड लीगल स्ट्रीमिंग साइट बनाने की, लेकिन ये जर्नी इतनी आसान नहीं होने वाली थी। वो अपने इस आइडिया को डिस्कस करता है मार्टिन से। Daniel जानता था कि इस म्यूजिक की रेस में he was on the second position, but he had to be the best. Daniel Martin को कन्विंस कर लेता है और दोनों की पार्टनरशिप के साथ स्पॉटिफाई की शुरुआत होती है एंड दोनों निकल पड़ते हैं अपनी टीम बनाने के लिए। सबसे पहले उन्हें ज़रूरत थी टैलेंटेड कोडर्स की और इस तरह हमारी कहानी में एंट्री होती है एंड्रियास की, जो कोडिंग टीम को लीड करने के साथ कई सारे टेक्निकल चैलेंजेस भी फेस करने वाला था, जिसे मैं आने वाले वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो अपने कोडर्स की टीम के साथ स्पॉटिफाई की शुरुआत करते हैं। स्पॉटिफाई को लॉन्च करने के लिए सबसे पहला चैलेंज था कि म्यूजिक राइट्स खरीदना। फिर दोनों मिलकर जाते हैं म्यूजिक राइट्स की ऑफिस में, लेकिन वहाँ की मैनेजर उन्हें ऑनलाइन रेडियो स्टेशन वाले समझती है और क्योंकि उस वक्त स्पॉटिफाई मार्केट में एक अलग तरह का business model था, इसलिए ये मोहतरमा समझ नहीं पाती और उन्हें सजेस्ट करती है कि भाई आप गलत जगह आ गए हैं, हमारा काम है सिर्फ म्यूजिक को प्रोटेक्ट करना, तो आप जाइए रिकॉर्ड कंपनीज के पास और उनसे बात कीजिए। तो बात कुछ ऐसी थी कि Daniel सिर्फ ये समझता था कि स्पॉटिफाई पे म्यूजिक चलाने के लिए उन्हें सिर्फ लाइसेंस की ज़रूरत है और ये बात उसने गूगल से पढ़ी थी। और ये बात जब मार्टिन को पता चलती है तो वो उसे कहता है कि यार तुझे म्यूजिक इंडस्ट्री में रेवोल्यूशन लाना है और तुझे ये नहीं पता कि म्यूजिक राइट्स खरीदते कैसे हैं। मार्टिन उस पर बहुत हंसता है और कहता है कि यो बात तो हमें टीम को बतानी होगी। इस पे Daniel कहता है कि मैं टीम पे कोई स्ट्रेस नहीं देना चाहता और वो अपना काम पे फोकस करेंगे और हमें बस हमारे काम पे फोकस करना है। दोनों पैम्फलेट्स लेकर निकल पड़ते हैं इन्वेस्टर्स एंड रिकॉर्ड कंपनीज से बात करने के लिए, लेकिन उनकी दाल इतनी जल्दी नहीं गलने वाली थी। उन्हें हर जगह से रिजेक्शंस ही मिल रहे थे। But on the other side पूरी टीम साइट को परफेक्ट बनाने में लगी हुई थी और पैसे भी खत्म हो रहे थे। डैनी को बस इस बात से गुस्सा था कि मार्टिन और उसकी टीम के अलावा कोई उसके विजन को समझ नहीं पा रहा था। मार्टिन उस पर भरोसा दिखाते हुए और 10 मिलियन लगाता है और उसे मोटिवेट करते हुए कहता है कि हमें इतना परफेक्ट प्लेयर बनाना होगा कि कोई उसे रिजेक्ट ही ना कर पाए।
पैर सुंडिन, जो सोनी म्यूजिक स्वीडन का सीईओ था और यही पायरेट बे से भिड़ा हुआ था और वो म्यूजिक इंडस्ट्री की पायरेसी स्ट्रगल के बारे में डिस्कस कर रहा था, तब Daniel को लगता है कि पैर से एक बार मीटिंग ज़रूर करनी चाहिए और वो फौरन जाता है पैर की ऑफिस में। लेकिन उसे भी सरकारी दफ्तर की तरह कई दिनों तक चक्कर काटने पड़ते हैं। पैर बिजी होने की वजह से उसकी सेक्रेटरी उसकी मीटिंग करवाती है पैर के चमचे से, बट अनफॉर्चुनेटली वो भी Daniel के विजन को समझ नहीं पाता है और वो उसे रिजेक्ट कर देता है। उसकी सेक्रेटरी उसके जज्बे से इम्प्रेस होती है और कहती है कि देख यार, तेरी दाल वैसे तो नहीं गलने वाली, तो तू एक काम कर, पैर एक बार में जाने वाला है तो तू उसे वहां अपना प्रेजेंटेशन दिखा दे, शायद कोई चमत्कार हो जाए। तो डैनी एंड्रियास के साथ पहुंचता है बार में और उसकी मुलाकात होती है हमारी playlist के एक खास प्लेयर से। तो ये है बॉबी, जो एक टैलेंटेड सिंगर होने के साथ डैनी की बचपन की दोस्त थी, लेकिन वो आने वाले वक्त में Daniel के नाक में दम करने वाली थी और ये जानने के लिए आपको पूरा एपिसोड देखना पड़ेगा। दोनों एक दूसरे से मिलकर खुश होते हैं और अपने स्कूल के दिनों को याद करते हैं। Daniel उसे स्पॉटिफाई के फ्री म्यूजिक के आइडिया के बारे में बताता है। फ्री म्यूजिक का नाम सुनते ही बॉबी के एक्सप्रेशन बदल जाते हैं। तभी Daniel ये कहता है कि इससे सभी को पैसे मिलेंगे। स्टोरी आगे बढ़ती है और जब Daniel पैर से मिलता है और कहता है कि मैं म्यूजिक इंडस्ट्री को बचा सकता हूं और मैंने एक फ्री म्यूजिक स्ट्रीमिंग वेबसाइट बनाई है। पैर फ्री म्यूजिक का नाम सुनते ही डैनी पे गुस्सा हो जाता है और डैनी कुछ आगे बोले उससे पहले ही वो उसे रिजेक्ट कर देता है, क्योंकि वो पायरेट बे की फ्री म्यूजिक साइट को लेकर वैसे ही काफ़ी गुस्से में था और पैर वहां से निकल जाता है। एक दिन जब वो ऑफिस में गेम खेल रहा था तब सोफिया उसे यूजर स्टैटिस्टिक्स दिखाते हुए कहती है कि ज़्यादातर यूथ अपना वक्त इंटरनेट पर बिताते हैं, तो क्यों ना हम रिकॉर्ड कंपनीज के बजाय डायरेक्ट उन्हें ही टारगेट करें। इस तरह Daniel की पूरी टीम अपने विजिटिंग कार्ड्स लेकर कॉलेज स्टूडेंट्स को अप्रोच करते हैं। फॉर्चुनेटली उन स्टूडेंट्स में एक स्टूडेंट पैर का ही बेटा था। इस तरह Daniel अपनी उंगली टेढ़ी कर चुका था। तो पैर की कहानी जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा next episode. So I will see you there.